हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे मॉडल और एक्ट्रेस srinidhi shetty के बारे में, जिन्हें आपने कन्नड़ सिनेमा की फेमस फिल्म KGF और KGF चैप्टर 2 में देखा है। श्रीनिधि जब बहुत छोटी थी तभी उनकी मां इस दुनिया से गुजर गई। मां के गुजर जाने के बाद श्रीनिधि बहुत गम में थी, लेकिन इस बात का असर श्रीनिधि ने अपनी पढ़ाई पर कभी नहीं पड़ने दिया और अच्छे से अपनी स्कूलिंग कंप्लीट की। मां के गुजर जाने के बाद घर संभालना और पढ़ाई करना दोनों को ही हैंडल कर पाना कोई आसान बात नहीं है, लेकिन श्रीनिधि हमेशा से ही एक ब्रिलियंट स्टूडेंट रही है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम श्रीनिधि की सक्सेस स्टोरी तो जानेंगे ही, साथ ही जानेंगे इनकी लाइफ से जुड़ी और भी कई इंटरेस्टिंग बातें। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जान लीजिए, मेरा नाम है किसु बाबा और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं शुरू से। श्रीनिधि का जन्म 21 अक्टूबर उन्नीस सौ बिरानवे को कर्नाटका के मैंगलोर की एक हिंदू फैमिली में हुआ। श्रीनिधि की फैमिली में इनके पापा और दो बहनें हैं। इनके पापा का नाम रमेश शेट्टी और माँ का नाम कुशाला शेट्टी है। इनके सिस्टर्स के नाम प्रियंका और अर्मिता शेट्टी है। श्रीनिधि जब 10 साल की थी तभी उनकी मां की डेथ हो गई थी। श्रीनिधि ने अपनी स्कूल की पढ़ाई Narayan Guru English medium school Mangalore से कंप्लीट की है और फिर आगे की पढ़ाई S T L O C S university college Mangalore से कंप्लीट की है। फिर इन्होंने मैंगलोर के जैन यूनिवर्सिटी कॉलेज से इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स से अपनी बीई की डिग्री हासिल की। श्रीनिधि अपने स्कूल और कॉलेज में होने वाले एनुअल फंक्शन में भी पार्टिसिपेट किया करती थी। अपने कॉलेज की पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद ये बैंगलोर के एसेंजर कंपनी में as a software engineer join किया था। श्रीनिधि सॉफ्टवेयर इंजीनियर के रूप में काम तो कर रही थी, लेकिन उन्हें उनमें कुछ खास दिलचस्पी नहीं थी। श्रीनिधि का बचपन से ही सपना था कि वो एक्ट्रेस बने और इसलिए उन्हें बचपन से ही डांस और एक्टिंग में काफी इंटरेस्ट था। श्रीनिधि के पापा को समझ में आ गया था कि मेरी बेटी को डांस और एक्टिंग में इंटरेस्ट है और इसलिए उन्होंने श्रीनिधि से बोला कि जॉब छोड़कर डांस क्लास ज्वाइन कर लो। और ठीक वैसा ही श्रीनिधि ने किया, क्योंकि उन्हें पता था कि एक्ट्रेस बनने के लिए डांस सीखना बेहद जरूरी है। साल 2012 में श्रीनिधि को clean and clear fair face में पार्टिसिपेट करने का मौका मिला और उसमें ये टॉप 5 कंटेस्टेंट में आई। श्रीनिधि को खुद पर भरोसा था और शुरुआत से ही उनके अंदर मूवी का क्रेज था, लेकिन एक्टिंग से पहले श्रीनिधि ने ब्यूटी पेजेंट में भी पार्टिसिपेट करने का सोच लिया था। फ्रेश फेस के बाद इन्होंने साल 2015 में मन्नापुरम मिस क्वीन कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट किया, जिसमें ये फर्स्ट रनर अप रही। Shrinidhi Miss South India, Miss Karnataka और मिस ब्यूटीफुल स्माइल जैसे टाइटल जीत चुकी है। श्रीनिधि ने ब्यूटी पेजेंट में हिस्सा लेने का सोच रखा था और इसलिए श्रीनिधि ने मिस दीवा में ऑडिशन देने का सोचा, लेकिन तभी उनके एक्सीडेंट की वजह से दो फ्रैक्चर आ गए और इस वजह से डॉक्टर ने इन्हें 3 महीने तक बेड रेस्ट दे दिया। साल 2016 में एक बार फिर से श्रीनिधि ने मिस दीवा में पार्टिसिपेट किया और वो फाइनल तक पहुंच गई। श्रीनिधि ने मिस सुपर नेशनल इंडिया का टाइटल भी अपने नाम किया। उसके बाद पोलैंड में हुए मिस सुप्रा नेशनल कॉन्टेस्ट में इंडिया को रिप्रेजेंट करते हुए निधि ने पार्टिसिपेट किया। इस ब्यूटी पेजेंट में ये विनर रही और उसके बाद श्रीनिधि के पास एक्टिंग के बहुत सारे ऑफर आने लगे। जब श्रीनिधि के पास KGF movie का ऑफर आया था तो उस समय ये फिल्म को साइन करने में काफी डर रही थी, क्योंकि जिन लोगों ने श्रीनिधि के साथ अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत की थी वो लोग अब तक 10-10 फिल्में कर चुके थे। जब KGF movie का फर्स्ट पार्ट बन रहा था उस समय KGF के दूसरे पार्ट बनने की कोई चर्चा नहीं थी, लेकिन जैसे ही फिर बीच में KGF के दूसरे पार्ट के बनने की चर्चा चली तो उस समय ये फिल्म लगभग 3-4 साल के लिए रोक दी गई। इन सब के चलते श्रीनिधि के कुछ दोस्तों ने इन्हें बोला कि तब तक तुम कोई और फिल्म कर लो, लेकिन श्रीनिधि ने साफ इनकार कर दिया। श्रीनिधि ने बोला कि जब तक ये फिल्म पूरी नहीं हो जाती तब तक मैं कोई दूसरी फिल्म साइन नहीं करूंगी। श्रीनिधि जानती थी कि KGF film की स्टोरी बहुत ही ज्यादा यूनिक है और इस फिल्म के कॉन्सेप्ट से भी उन्हें पता चल चुका था कि ये फिल्म बहुत आगे तक जाएगी। जैसे ही KGF का फर्स्ट पार्ट आया, इस फिल्म ने हर जगह धूम मचा दी। KGF release होने के बाद इतना अच्छा रिस्पॉन्स आया कि फिल्म को पूरे देश भर में बहुत ही ज्यादा पसंद किया गया। ये फिल्म सिर्फ कर्नाटक में ही नहीं बल्कि हर एक स्टेट में खूब पसंद की गई। साथ ही आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र में तो इस फिल्म ने धूम ही मचा दी। श्रीनिधि इससे बहुत ज्यादा खुश थी और इस फिल्म से उन्हें बहुत ज्यादा पॉपुलैरिटी मिल गई थी। श्रीनिधि के लिए ये एक अनएक्सपेक्टिंग गिफ्ट था। श्रीनिधि फिल्म के हर शेड्यूल में हर सेट पर जाती थी तो उन्हें बहुत स्पेशल फील होता था। जब एक शेड्यूल कंप्लीट होता था तो फिर ये अपनी टीम से पूछती थी कि अगला शेड्यूल कब होने वाला है और मुझे सेट पे आना है और काम करना है, क्योंकि इसमें इतना फन होता था कि एक एक मोमेंट श्रीनिधि के लिए वंडरफुल और स्पेशल था। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले, क्योंकि हम आगे भी ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। श्रीनिधि को KGF फर्स्ट पार्ट के बाद कोबरा मूवी करने का मौका मिला। इसमें श्रीनिधि ने अपना 100% दिया। फिर इसके बाद श्रीनिधि इतनी फेमस हो गई कि हर जगह उनके चर्चे होने लगे। KGF में श्रीनिधि की एक्टिंग को बहुत पसंद किया गया। श्रीनिधि इससे बहुत खुश थी। श्रीनिधि का कहना है कि अगर आपको सफल बनना है तो सफलता की तलाश मत करो, आपके अंदर जो टैलेंट है, आप जो सबसे अच्छा कर सकते हो बस वही करो। मेरा पैशन डांस था और उसी के जरिए मैं एक एक्ट्रेस बन पाई। इसके बाद श्रीनिधि ने KGF chapter 2 film में काम किया और इस फिल्म ने रिलीज होते ही सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। श्रीनिधि की इस फिल्म में भी एक्टिंग काफी लाजवाब रही और इन दोनों फिल्मों से श्रीनिधि कर्नाटका में नहीं बल्कि पूरी इंडिया में एक जानी मानी एक्ट्रेस बन गई। चलिए दोस्तों, अब जान लेते हैं श्रीनिधि से जुड़ी और भी कुछ इंटरेस्टिंग बातें। शुरुआत में srinidhi KGF movie साइन करने से डर रही थी, लेकिन इन्होंने ये फिल्म इसलिए साइन की क्योंकि इन्हें पता था कि कन्नड़ सिनेमा के फेमस एक्टर यश इसमें काम कर रहे हैं, यह फिल्म अच्छी जाएगी। यही सोचकर श्रीनिधि ने यह फिल्म साइन कर ली थी। श्रीनिधि के लिए यह सब अनएक्सपेक्टिंग इसलिए था क्योंकि श्रीनिधि को लगता था कि मेरी शुरुआत किसी छोटे पर्दे से होगी, लेकिन शुरुआत में ही उन्हें कन्नड़ सिनेमा की सबसे हिट मूवी मिल गई। श्रीनिधि अपनी बहनों में सबसे छोटी है। श्रीनिधि बेशक छोटी है लेकिन उन्होंने अब तक बड़ी सफलता हासिल की है। दोस्तों, अगर फोकस करें उनके रिलेशनशिप स्टेटस पर तो वो फिलहाल सिंगल है और अपने करियर पर फोकस कर रही है। श्रीनिधि को पिज्जा और बिरयानी खाना बहुत पसंद है। श्रीनिधि के फेवरेट एक्टर शाहरुख खान है और उनकी फेवरेट एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण है। श्रीनिधि को डांस करना, ट्रैवलिंग करना और स्विमिंग करना बहुत पसंद है। श्रीनिधि अपनी बॉडी को परफेक्ट रखने के लिए जिम और योग भी किया करती हैं। श्रीनिधि की हाइट 5 फीट 5 इंच है और उनकी बॉडी वेट फिलहाल संतावन केजी है। तो फ्रेंड्स, ये थी लाइफ स्टोरी और success story actress Shrinidhi Shetty की। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। आप लोग श्रीनिधि के बारे में क्या सोचते हैं और क्या जानते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही ये भी बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। वीडियो एंड तक देखा है तो वीडियो पर अपना रिस्पॉन्स जरूर दे। अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट करें। आपकी हर कमेंट हमारे लिए बहुत वैल्यू रखती है। साथ ही अगर आप हमसे इंस्टाग्राम पर भी जुड़ना चाहते हैं तो हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें। वीडियो एंड तक देखने के लिए थैंक्स। हमारी हर अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले, जिससे हमारी हर अपडेट सीधे आपके स्क्रीन पर पहुंचे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ। नमस्कार।